So hello everyone, this is Ankit, welcome back to our channel. Coastguard Navik GD DB यांत्रिक एग्जाम में जो सेक्शन फर्स्ट रहेगा उसमें साइंस के आपके टोटल दस क्वेश्चन होंगे। तो इस वीडियो में आपको साइंस के पचास मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवाने वाला हूँ। जो पचास क्वेश्चन हैं आपके, ये दोनों लैंग्वेज में हिंदी प्लस इंग्लिश, तो किसी को दिक्कत नहीं होगी। टारगेट जो रहेगा इस वीडियो का आप सभी के लिए चालीस प्लस का रहेगा। पचास में से आपको चालीस प्लस क्वेश्चन के आंसर सही करने हैं। इसके बाद इस वीडियो का टेस्ट भी होगा। हर दिन जितने भी वीडियोज़ मैं कराऊंगा उसका अगले दिन टेस्ट होगा टेलीग्राम पे। तो इस वीडियो का भी टेस्ट होगा, जो भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे वो हम टेलीग्राम पे डालेंगे जिनके आपको आंसर करने हैं। तो टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फिर टेलीग्राम पे सीधा सर्च करिए at the rate Ankit Singh thirty eight, हमारा टेलीग्राम चैनल आपको मिल जाएगा। चलिए हम स्टार्ट करते हैं पचास मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए। सो फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सर्वाधिक ऊर्जा प्रदान करता है, which of the following provides the most energy? खनिज लवण, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन या फिर विटामिन। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सभी लोग आंसर करिए। सर्वाधिक ऊर्जा प्रदान करता है इनमें से जो है वो कार्बोहाइड्रेट है। तो जिन लोगों ने भी ऑप्शन नंबर बी सिलेक्ट किया उनका जवाब सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दूसरा नंबर क्वेश्चन, मनुष्य के शरीर में सबसे लंबी हड्डी कौन सी है? Which is the largest bone in human body? Femur, humerus, radius या फिर टीबिया। तो क्वेश्चन नंबर सेकेंड, सबसे लंबी हड्डी कौन सी है? अगर आप ऑप्शन नंबर ए सेलेक्ट करें कि फीमर है तो आपका जो जवाब है वो एकदम सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, थर्ड नंबर क्वेश्चन, स्थितिज ऊर्जा का सूत्र बताइए। The formula of potential energy, half M V square, half M V square plus M G H, M G H या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड है, पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला पूछा गया है। Right answer option number C हो जाएगा। पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला होता है M G H. Fourth number question देखिए, निम्नलिखित प्राणियों में से निम्नलिखित में से प्राणियों का कौन सा समूह असमतापी प्राणियों से संबंधित है? Which of the following sets of animals belong to cold blooded animal? Option है आपके पास कौवा, कोबरा, मेढक, मेढक, कौवा, वेल, मछली, मेढक, केंचुआ या फिर इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर फोर आंसर करिए, इनमें से प्राणियों का कौन सा समूह असमतापी प्राणियों से संबंधित है? तो अगर आप ऑप्शन नंबर सी सेलेक्ट कर रहे हैं कि मछली, मेढक, केचुआ, तो आपका जो जवाब है वो एकदम सही है। फिफ्थ नंबर क्वेश्चन देखिए, कोशिका की शक्ति का भंडार है, power house of cell is glucobin, keratin, mitochondria या फिर सेलुलोज। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का आंसर करिए, कोशिका की शक्ति का जो भंडार है, अगर आप ऑप्शन नंबर सी सिलेक्ट करें कि वो माइटोकॉन्ड्रिया है तो आपका जो जवाब है वो एकदम सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सिक्स्थ नंबर, अमोनियम क्लोराइड का फॉर्मूला पूछा गया है। The chemical formula of Ammonium chloride is N H four C L four, N H four C L two, N H four C L या फिर इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर सिक्स केमिस्ट्री का क्वेश्चन है। अमोनियम क्लोराइड का फॉर्मूला पूछा गया है। तो अमोनियम क्लोराइड का जो फॉर्मूला होता है एन एच फोर सी एल होता है। तो अगर आप ऑप्शन नंबर सी सिलेक्ट करें तो आपका जवाब एकदम सही है। सेवेंथ नंबर क्वेश्चन देखिए, आर बी सी का मतलब पूछा गया है। R B C stands for लाल रक्त कणिकाएँ, सफ़ेद रक्त कणिकाएँ, लाल क्यूटिकल्स या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए आर आर बी सी का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है रेड ब्लड सेल्स, लाल रक्त कणिकाएँ। ऑप्शन नंबर ए जिन्होंने भी सिलेक्ट किया है तो उनका जो जवाब है वो एकदम सही है। एट्थ नंबर क्वेश्चन देखिए, विभवांतर मापक यंत्र है। Potential difference is measured by an instrument called. किससे मापा जाता है? वोल्ट मीटर से, आमीटर से, शुष्क सेल से या फिर इलेक्ट्रोमीटर से। सो क्वेश्चन है एट्थ नंबर, विभवांतर किससे मापा जाता है? तो कि विभवांतर जो होता है ये आपका वोल्ट मीटर से मापा जाता है। ऑप्शन नंबर जो ए है इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए नाइन्थ नंबर, न्यूक्लियस की खोज सर्वप्रथम किसने की थी? Who first discovered the nucleus? Brown ने, रॉबर्ट हुक ने, फ्लेमिंग ने या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, न्यूक्लियस की खोज सर्वप्रथम किसने करी? आंसर करिए सभी लोग। अगर आप ऑप्शन नंबर ए सेलेक्ट कर रहे हैं कि ब्राउन ने करी तो आपका जो जवाब है वो एकदम सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए टेंथ नंबर, वनस्पति जगत का अध्ययन करने वाला विज्ञान कहलाता है। Science dealing with the plant life is mycology कहते हैं, बॉटनी कहते हैं, जूलॉजी कहते हैं या फिर सिस्मोलॉजी कहते हैं। क्वेश्चन नंबर टेंथ है, वनस्पति जगत का अध्ययन करने वाला जो विज्ञान है उसको कहा जाता है बोटेनी, बोटेनी। ऑप्शन नंबर जो बी है बोटेनी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए एलेवेंथ नंबर, कैप्सूल होता है, कैप्सूल का जो आवरण है वो बना होता है। What is the capsule cover made of? Starch का बना होता है, प्रोटीन का बना होता है, ग्लूकोज का या फिर सेल्यूलोज को। तो क्वेश्चन नंबर एलेवेंथ है, कैप्सूल का जो आवरण होता है वो बना होता है आपका स्टार्च का। ऑप्शन नंबर ए अगर आपने सेलेक्ट किया है तो आपका जो जवाब है वो सही है। ट्वेल्थ नंबर क्वेश्चन देखिए, धरती पर सबसे ज़्यादा कौन सी धातु पाई जाती है? Which metal is found maximum on earth? Sodium, calcium, लोहा, एल्यूमिनियम। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ है, धरती पर सबसे ज़्यादा कौन सी धातु पाई जाती है? तो वो है एल्यूमिनियम। तो ऑप्शन नंबर जो डी है इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर होगा। थर्टीन्थ नंबर क्वेश्चन देखिए, अंदर की तरफ घुमावदार लेंस को कहते हैं। Lens covered inward is called. दर्पण कहते हैं, अवतल कहते हैं, अव-, अवतल कहते हैं या फिर इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन आंसर करिए, अंदर की तरफ घुमावदार जो लेंस होता है उसको कहा जाता है अवतल लेंस। तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। फोर्टीन्थ नंबर देखिए, एक मछली सांस लेने के लिए इसका इस्तेमाल करती है। A fish uses it for breathing. नाक का इस्तेमाल करती है, गलफड़े, आँखें या फिर मुंह का। बताइए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का आंसर, मछली सांस लेने के लिए किसका इस्तेमाल करती है? तो मछली सांस लेने के लिए गलफड़ों का इस्तेमाल करती है। ऑप्शन नंबर जो बी है इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर होगा। फिफ्टींथ नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा रासायनिक परिवर्तन है? Which of the following is a chemical change? लोहे का पिघलना, लोहे का जंग लगना, लोहे का मुड़ना या फिर इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आई थिंक जवाब दे लोगे। इनमें से कौन सा एक रासायनिक परिवर्तन है, केमिकल चेंज पूछा गया है। राइट आंसर अगर आप ऑप्शन नंबर बी सिलेक्ट कर रहे हैं कि लोहे का जंग लगना ये आपका एक रासायनिक परिवर्तन है, तो आपका जो जवाब है वो एकदम सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सिक्सटीन्थ नंबर, शहद में मुख्यतः क्या होते हैं? देखिए शहद में मुख्यतः, एक सेकेंड, पंद्रह का क्या किया है, हाँ बी सही है। शहद में मुख्यतः क्या होते हैं? What do honey primarily contain? Protein, वसा, vitamin, carbohydrate. Question number sixteen का आंसर सही से करिएगा। शहद में मुख्यतः क्या होते हैं? तो शहद में मुख्यतः कार्बोहाइड्रेट होता है। तो ऑप्शन नंबर डी जिन लोगों ने भी सिलेक्ट किया उनका जवाब सही है, बाकी सभी का जो जवाब है वो गलत है। सेवनटीन नंबर क्वेश्चन देखिए, मानव शरीर में कार्बोहाइड्रेट पुनः संग्रह होता है। Carbohydrate reaccumulation in human body, glycogen, sugar, starch या फिर ग्लूकोज। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, मानव शरीर में कार्बोहाइड्रेट पुनः संग्रह होता है, किसके रूप में संग्रहित होता है? ये ग्लाइकोजन के रूप में संग्रहित होता है पुनः। तो ऑप्शन नंबर जो ए है इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर होगा। एटीन्थ नंबर क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किससे जल्दी और ज़्यादा ऊर्जा मिलती है? Which of the following gives more, gives more energy quickly? Protein, carbohydrate, glucose या फिर विटामिन। क्वेश्चन नंबर एटीन आंसर करिए, किससे जल्दी और ज़्यादा ऊर्जा मिलती है? अगर आप ऑप्शन नंबर बी सेलेक्ट करें कि कार्बोहाइड्रेट से जल्दी और ज़्यादा ऊर्जा मिलती है, तो आपका जो जवाब है वो एकदम सही है, B number. Nineteenth number question देखिए, कुत्ते के काटने से जिस विषाणु के द्वारा घात रोग उत्पन्न होता है वो क्या कहलाता है? What is the virus that causes lethal disease from dog? हैजा, पेचिस, मम्स या फिर हाइड्रोफोबिया। उस वायरस को क्या कहते हैं ये आपसे पूछा गया कुत्ते के काटने से जिस विषाणु के द्वारा, तो वो विषाणु का नाम आपको बताना है। तो याद रखिएगा उस विषाणु का जो नाम है वो हाइड्रोफोबिया है। तो डी नंबर इस क्वेश्चन का जिन्होंने भी सिलेक्ट किया उनका जवाब सही है, बाकी सभी का गलत है। ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन देखिए, सार्स क्या है? What is SARS? तो सार्स एक संचार प्रणाली है, विषाणु जनित रोग है, कवक जनित रोग है या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी ये भी एग्जाम में आया हुआ है। तो देखिए सार्स जो है ये आपका विषाणु जनित रोग है, ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। एग्जाम में सार्स का फुल फॉर्म भी पूछा जाता है, सीवियर एक्यूट रिस्पायरेटरी सिंड्रोम। जिसको भी आता हो ये फुल फॉर्म लिख देना, जिन लोगों को स्पेलिंग नहीं समझ आ रही है वो कमेंट बॉक्स से देख लेना, severe acute respiratory syndrome. Next question देखिए, ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन है, खसरा निम्नलिखित संक्रमण के कारण होता है। Measles is caused by which of the following infections? जीवाणु, माइकोप्लाज्मा, विषाणु या फिर शैवाल। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, खसरा निम्नलिखित संक्रमण के कारण होता है, तो ये होता है आपके विषाणु के कारण, वायरस के कारण। ऑप्शन नंबर जो सी है इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर हो जाएगा। और उस वायरस का नाम होता है गाइज रूबेला, तो आगे बड़े एग्जामों में पूछा जाता है। ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन है, शुष्क बर्फ है, ड्राई आइस इज ठोस कार्बन मोनोऑक्साइड, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड या फिर ठोस सोडियम हाइड्रोक्साइड या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए शुष्क बर्फ जो है वो है आपका ठोस carbon dioxide. Option number B जिन लोगों ने भी सिलेक्ट किया है उनका जो जवाब है वो एकदम सही है। ट्वेंटी थर्ड नंबर क्वेश्चन देखिए, हृदय में कितने भाग होते हैं? How many parts are there in the heart? दो, तीन, पाँच या फिर चार। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, हृदय में कितने भाग होते हैं? तो हृदय में होते हैं कितने भाग? चार भाग। तो ऑप्शन नंबर डी जिन्होंने भी सिलेक्ट किया है उनका जवाब एकदम सही है। चलिए अगला देखिए, twenty fourth number question, green house प्रभाव में कौन सी गैस होती है? Which gas is in the green house effect? C O two, N H three, S C L या फिर C O. Question number twenty four, green house प्रभाव में जो गैस होती है वो है आपकी carbon dioxide, C O two. Option number A जिन्होंने भी सिलेक्ट किया है उनका जवाब सही है। ट्वेंटी फिफ्थ नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सामान्य व्यक्ति का रक्तचाप कितना होता है? What is the blood pressure of a normal person? One by twenty upon eighty, eighty upon one by fifty, eighty upon one sixty या फिर एट्टी बाई वन फोर्टी। तो एक सामान्य मनुष्य का जो रक्तचाप होता है, ब्लड प्रेशर है, वो कितना होता है? अगर आप ऑप्शन नंबर ए सेलेक्ट करें कि one twenty by eighty M M H G होता है तो आपका जो जवाब है वो सही है। अच्छा, एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूँ कि जो रक्तचाप होता है, जो ब्लड प्रेशर होता है, उसको मापते कैसे हैं, किस यंत्र से मापते हैं, उस यंत्र का नाम लिखिएगा। ट्वेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन है, कौन से वर्ग के सभी तत्व धातु हैं? All the elements of which class are metal? Second A, first A, fifth A या फिर सेवेंथ ए। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, कौन से वर्ग के, तो वो जो वर्ग है वो है सेकेंड ए, और सेकेंड ए वर्ग के जितने भी तत्व हैं वो सभी धा तत्व जो हैं वो धातु हैं, तो option number A right answer होगा। ट्वेंटी सेवेंथ नंबर क्वेश्चन है, माइक्रोफोन किसे बदलता है? To whom does the microphone changes? तो माइक्रो जो फोन होता है वो ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में, या फिर विद्युत ऊर्जा को कंपन ऊर्जा में, या फिर कंपन ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में। तो अभी मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो एक माइक से रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो ये माइक्रोफोन किसे बदल रहा है? ये कर रहा है ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदल रहा है। ऑप्शन नंबर जो ए है इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर हो जाएगा।
ट्वेंटी एट्थ नंबर क्वेश्चन है, लेंस की शक्ति का एसआई मात्रा क्या है? What is the SI unit of power of lens? Metre, dioptre, weber या फिर इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, लेंस की जो शक्ति होती है उसको डायोप्टर में मापा जाता है, तो ऑप्शन नंबर बी जिन्होंने भी सिलेक्ट किया है उनका जो जवाब है एकदम सही है। ट्वेंटी नाइन्थ नंबर क्वेश्चन देखिए, फ्यूज़ तार किस धातु का बना होता है? Fuse wire is made of which metal? Nichrome का, टंगस्टन का, गन मेटल का या फिर मिश्र धातु का। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, फ्यूज़ तार किस धातु का बना होता है? ये बना होता है आपका मिश्र धातु का फ्यूज़ तार। और कौन कौन सी धातु मिश्र होती हैं इसमें? टिन और लेड का मिश्र धातु का बना होता है आपका फ्यूज़ तार। थर्टी नंबर क्वेश्चन देखिए, पारा किससे निकाला जाता है? From whom is mercury extracted? इंगुर से, बॉक्साइट से, डोलोमाइट से या फिर हेमेटाइट से। क्वेश्चन नंबर थर्टी आंसर करिए, पारा जो होता है ये आपका इगुर से, इगुर से निकाला जाता है, ऑप्शन इंगुर से, इगुर नहीं इंगुर कहते हैं, तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। थर्टी वन नंबर क्वेश्चन है, वॉट किसका मात्रक है? हुज यूनिट इज वॉट? शक्ति का, ऊर्जा का, कार्य का या फिर इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्टी वन है, काफ़ी आसान सा क्वेश्चन है। वाट जो होता है ये आपका शक्ति का मात्रक होता है, तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। थर्टी टू नंबर क्वेश्चन है, वायुमंडल में उपस्थित जल, water present in the atmosphere. अब बताइए, तापमान पर निर्भर नहीं करता है, तापमान वृद्धि के साथ बढ़ता है, तापमान वृद्धि के साथ घटता है, तापमान वृद्धि के साथ या तो बढ़ता है या तो घटता है। Question number twenty sorry thirty two है, इसका जवाब आपको देना है। देखिए, वायुमंडल में जो उपस्थित जल है वो तापमान वृद्धि के साथ या तो बढ़ता है या तो घटता है, तो ऑप्शन नंबर जो डी रहेगा इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर होगा। जिन्होंने भी डी सेलेक्ट किया है जवाब उनका सही है। थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन देखिए, पवन की गति का कारण क्या है? What is the reason for wind speed? पृथ्वी की घूर्णन गति, दाब प्रवणता, फेरल का नियम है या फिर सूर्य ताप है। तो थर्टी थ्री बताइए आंसर, पवन की गति का कारण क्या है? तो पवन की गति का जो कारण है वो दाब प्रवणता है। ऑप्शन नंबर बी जिन्होंने भी सेलेक्ट किया है उनका जो जवाब है वो एकदम सही है। थर्टी फोर्थ नंबर क्वेश्चन देखिए, पृष्ठ तनाव की इकाई क्या है? What is the SI unit of surface tension? Newton metre, newton per metre या फिर न्यूटन या फिर इनमें से कोई नहीं। तो पृष्ठ तनाव सरफेस टेंशन काफ़ी बार एग्जाम में पूछा भी गया है। तो पृष्ठ तनाव का जो एसआई मात्रक है वो है आपका न्यूटन पर मीटर। तो ऑप्शन नंबर बी जिन्होंने भी सिलेक्ट किया उनका जवाब सही है। थर्टी फिफ्थ नंबर क्वेश्चन है, एक स्वस्थ मनुष्य का तापमान कितना होता है? What is the temperature of a healthy human being? 96.9, degree Celsius, 98.4 degree Celsius, 96.9 degree Celsius degree Fahrenheit या फिर 104 डिग्री सेल्सियस। तो एक स्वस्थ मनुष्य का जो तापमान है वो कितना होता है? तो ऑलमोस्ट आपको पता है सैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है, तो उसके अराउंड में ये लिखा हुआ है ऑप्शन 36.9 डिग्री सेल्सियस, तो यही ऑप्शन जो है ये सही होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, 36 नंबर क्वेश्चन है, ऊष्मा का यांत्रिक तुल्यांक का मान कितना है? What is the value of mechanical equivalent of heat? 4.18 joule per calorie, 8.38 joule per calorie, 9.8 joule per calorie, 6.023 joule per calorie. तो क्वेश्चन नंबर 33 है, ऊष्मा का यांत्रिक तुल्यांक का मान कितना होता है? तो उसका जो मान होता है वो होता है 4.18 joule per calorie. Option number A जिन्होंने भी सिलेक्ट किया उनका जवाब सही है। काउंट करते रहिएगा, जो आपके गलत हो 50 में से माइनस करके लास्ट में आप बताइएगा कि आपने इतना स्कोर किया। थर्टी सेवन्थ नंबर क्वेश्चन है, विद्युत बल्ब में कौन सी गैस प्रयुक्त होती है? Which gas is used in electric bulb? Oxygen, hydrogen, nitrogen या फिर कार्बन डाइऑक्साइड। विद्युत बल्ब में जो गैस प्रयुक्त होती है उस गैस का नाम आपको बताना है। वो गैस है आपकी नाइट्रोजन। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, थर्टी एट्थ नंबर क्वेश्चन, सबसे ज़्यादा ऊर्जा किसमें खर्च होती है? Which one consumes the most energy? दौड़ने में, तैरने में या फिर टहलने में या फिर घुड़सवारी करने में सबसे ज़्यादा जो ऊर्जा है वो किसमें खर्च होती है, ये आपसे पूछा गया है। राइट आंसर जिन्होंने भी बी सेलेक्ट किया है कि तैरने में सबसे ज़्यादा ऊर्जा खर्च होती है, तो उनका जो जवाब है वो एकदम सही है। थर्टी नाइन्थ नंबर क्वेश्चन है, ताप बढ़ाने पर धातुओं की चालकता पर क्या प्रभाव पड़ता है? What is the effect of conductivity of metals on increasing temperature? घटती है, बढ़ती है, अपरिवर्तित रहती है, फिर इनमें से कोई नहीं। थर्टी नाइन्थ नंबर क्वेश्चन है, ताप बढ़ाने पर धातुओं की जो कंडक्टिविटी होती है, चालकता होती है, उस पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो अगर ताप बढ़ाएंगे तो उसकी जो चालकता है वो घटेगी। ऑप्शन नंबर ए जिन्होंने भी सिलेक्ट किया उनका जो जवाब है वो एकदम करेक्ट है। फोर्टी नंबर क्वेश्चन देखिए, रबर का वेल वल्कनीकरण करने के लिए प्राकृतिक रबर में क्या मिलाया जाता है? What is added to natural rubber to vulcanise rubber? Sulphuric अम्ल, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल या फिर सल्फर मिलाया जाता है, फिर कार्बन मिलाया जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, रबर का वल्कनीकरण के लिए करने के लिए प्राकृतिक रबर में क्या मिलाया जाता है? वो मिलाया जाता है आपका सल्फर। ऑप्शन नंबर सी जिन्होंने भी सिलेक्ट किया है फोर्टी का, उनका जवाब सही है। अगला क्वेश्चन देखिए, फोर्टी वन नंबर क्वेश्चन है, किसी परमाणु में बाह्यतम कक्ष में अधिकतम कितने इलेक्ट्रॉन होने चाहिए? How many electrons can be in the outermost shell of an atom? चार, दो, एक, आठ। आसान क्वेश्चन है, कर लोगे ये अगर आप सेलेक्ट कर रहे हैं ऑप्शन नंबर डी कि बाह्यतम कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन होने चाहिए, तो आपका जो जवाब है वो एकदम सही है। फोर्टी टू नंबर क्वेश्चन देखिए, सूर्य के प्रकाश से कौन से तत्व की पूर्ति होती है? Which element is replenished by sunlight? Vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D. तो ये भी क्वेश्चन आसान है, आप कर लोगे। विटामिन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। फोर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन है, मानव त्वचा का अध्ययन करने वाली विज्ञान की शाखा को क्या कहते हैं? What is the branch of science that studies human skin? Option आपके पास टे टेरिडोलॉजी, स्किनोलॉजी, डर्मेटोलॉजी या फिर बायोफिजिक्स। क्या कहते हैं मानव त्वचा का अध्ययन करने वाली विज्ञान को? फोर्टी थ्री का आंसर करिए सभी लोग। इसको गाइस कहा जाता है डर्मेटोलॉजी। ऑप्शन नंबर जो सी है इस क्वेश्चन का वो हंड्रेड परसेंट राइट आंसर होगा। फोर्टी फोर्थ नंबर क्वेश्चन देखिए, निद्रा रोग स्लीपिंग सिकनेस जिसे कहते हैं निम्नलिखित में से किस कीट के कारण फैलती है? Sleeping sickness disease spreads due to which of the following. इससे खटमल के कारण, जूं के कारण, सीसी मक्खी के कारण या फिर बालू मक्खी के कारण। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर है, निद्रा रोग निम्न में से किस कीट के कारण फैलती है? तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, सीसी मक्खी के कारण फैलता है। जिन्होंने भी सील सेलेक्ट किया है उनका जो जवाब है एकदम सही है। फोर्टी फिफ्थ नंबर क्वेश्चन है, ग्लाइकोलिसिस का अंतिम उत्पाद क्या होता है? What is the ultimate product of glycolysis? Ethyl alcohol, carbon dioxide या फिर पायरुविक एसिड। ऑप्शन है आपका पास ग्लूकोज। तो फोर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है, ग्लाइकोलिसिस का जो अंतिम उत्पाद है वो क्या होता है? अगर आप ऑप्शन नंबर सी सेलेक्ट करेंगे पायरुविक एसिड होता है, तो आपका जो जवाब है वो एकदम यहाँ पे सही होगा। फोर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन देखिए, न्यूटन मीटर निम्नलिखित में से किस भौतिक राशि का एसआई यूनिट है? Newton metre is the SI unit of which of the following physical quantity? त्वरण का है, बल आघूर्ण का है, शक्ति का है या फिर बल का है? तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स है, न्यूटन मीटर जो है ये आपका बल आघूर्ण का एक एसआई यूनिट है। तो ऑप्शन नंबर बी जिन्होंने भी सेलेक्ट किया फोर्टी सिक्स का उनका आंसर सही है। फोर्टी सेवेंथ नंबर क्वेश्चन देखिए, फैरेड किसका मात्रक है? Farad is the unit of प्रतिरोध का, चालकता का, धारिता का या फिर प्रेरकत्व का। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन का आंसर करिए सभी लोग। फैरेड जो है ये आपका धारिता का मात्रक है। जिन्होंने भी ऑप्शन नंबर सी सेलेक्ट किया है उनका जो जवाब है एकदम सही है। अगला question forty eighth number question है, पृथ्वी का पलायन वेग कितना होता है? What is the escape velocity? Eleven point two kilometre per second, five kilometre per second, twelve kilometre per second या फिर नन ऑफ दिस. तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट है, पृथ्वी का जो पलायन वेग है वो ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर पर सेकेंड है। पलायन वेग क्या होता है? अगर हम पृथ्वी से किसी भी वस्तु को ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर पर सेकेंड के वेग से फेंकते हैं तो वो अपर वो क्रॉस कर जाएगी। अगर इससे कम में फेंकेंगे तो वो जो जो भी चीज़ हम फेंकेंगे वो वापस आ जाएगी। तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन है, कीटों का अध्ययन क्या कहलाता है? What is called the study of in insects? Entomology, osteology या फिर एंकोलॉजी या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ये भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है, कीटों का जो अध्ययन है वो क्या कहलाता है? कीटों का अध्ययन कहलाता है गाइज एंटोमोलॉजी कहते हैं उसको। तो ऑप्शन नंबर ए जिन्होंने भी सिलेक्ट किया है उनका जो जवाब है वो एकदम सही है। लास्ट क्वेश्चन हमारे इस वीडियो का, इनमें से किसकी चालकता सर्वाधिक होती है? Which of the following has the highest conductivity? तांबा की, चांदी की, नाइक्रोम की या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टी है, इनमें से किसकी चालकता सर्वाधिक होती है? तो इनमें से जो है वो चांदी की सर्व जो चालकता है, कंडक्टिविटी है, वो सर्वाधिक होती है। तो बी नंबर जिनका भी सही है, जिन्होंने भी सेलेक्ट किया उनका सही है। तो ये थे आज के इस वीडियो के पचास मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आपने अगर पूरी वीडियो देखी होगी तो आपने देखा होगा जो क्वेश्चंस हैं आपके सिलेबस के अनुसार क्वेश्चन सारे रखे गए, एक भी आउट ऑफ सिलेबस क्वेश्चन नहीं है। सारे क्वेश्चन आपको अच्छे लगे होंगे, इंपॉर्टेंट लगे होंगे। चलिए पचास में से आपने कितने सही किए? टारगेट तो फोर्टी प्लस का था, तो आपने कितना इस टारगेट को आप कितने करीब तक पहुँचे या फिर इससे ज़्यादा किए हो, कमेंट बॉक्स में बताइएगा। इसके अलावा Coastguard GD के लिए हमारी एक फिजिक्स की पीडीएफ है, डिस्क्रिप्शन पे चेक करिए। जीडी का जो सेक्शन सेकंड है उसमें फिजिक्स आएगा पच्चीस नंबर का, तो डिस्क्रिप्शन पे आपको लिंक मिल जाएगा महा पीडीएफ का, वो निन्यानवे रुपये की महा पीडीएफ है। कम से कम बारह से पंद्रह नंबर आप उस पीडीएफ को पढ़ के ला सकते हो, तो डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगी, उस पीडीएफ को परचेज़ कर लेना। बाकी इंग्लिश जीके उनका भी पीडीएफ का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जो लोग भी पेपर देने जा रहे हो उन पीडीएफ को ज़रूर परचेज़ करके एक बार रिवाइज़ कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।